use of with English grammar of with का use correctly कैसे करते हैं मैं आज आपको समझाता हूँ अगर आपको with का use करना है तो with का use करते कह ए तो आपको अगर indication होता है किस चीज का कि वो कोई चीज together है involved है together मतलब कोई चीज सात्मा होना involved मतलब उसके अंदर involved होना having मतलब कोई चीज किसी के पास होना कोई special चीज किसल using को किसी चीज के दौरा किस चीज को प्योग करते हैं तो वहां पर using feeling होती है हमारे हम किसी से कहते हैं कि यह मेरी बित खुशी से है या पर मेरी चैन्स रपारल जी उस तरीके से agree किसी से हम सहमत होते हैं understanding किसी से हम कुछ चीज हम समझते हैं अग्जांपल समय लेते हैं आई अग्री विट यू तो आई अग्री विट यू तो आई अग्री डेश यू तो आई अग्री विट यू यह हो गए आपका अग्रीमेंट शी इस राइटिंग लेटर बित हर सिंसेर अपॉलजी तो यहां और आप देखेंगे विट हर सिंसेर ऑपॉल्य होगई क्या होगा यह आपकी है कि वह उसने लेटर लेखा एं। Sou bon decry उ से पॉलिज मतलब कि उसने माफी महांगी किससे विट हर सिंसे अपालेजी टी इए फीलिंग हो गई ही फीलियर इस अमेटर बिट तो आप देखेंगे he writes a letter with her pen तो आप देखेंगे with the pen तो यह किसी की सायता से use कर रहा है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा using समझ में आगई बात he writes a letter with the pen with the pen you give her जो तुमने उनको उसको दिया था तो यहाँ पर उसकी help से pen की सायता से use करके तो कोई भी instrument आता है जिसकी सायता से जैसे मैं उसको डंडे से मारता हूं तो वित तो आपका वित इस्टेक आएगा राम वित अलोट ओफ मनी इस नोट हैपी राम वित लोट ओफ मनी आप देखेंगे इसके राम के पास है वही मतलब बहुत सारा तो वहां पर भी आपका वित ही आएगा जैसे किसी की रेड आई जो भी आपको लिखना है तो वित कोई स्पेशल चीज किसी पास जो होती है उसमें शी लबस टू इट सेंडविच बित आड ड्रिंग बित आड ड्रिंग उसको अच्छा लगता पसंद है क्या करना सेंडविच खाना किसके साथ ड्रेंग के साथ तो यहां पर तो तो यहां पर आप वित का यूज करते हैं तो को जरी लाइक करें शेर करें सबस्क्राइब करें